तो दोस्तों फ्री फायर को बैन हुए हो चुके हैं सात से आठ दिन और अब हम लोग का टाइम आ चुका है। तो दोस्तों जो आप सोच रहे हो, बिल्कुल मैं भी वही सोच रहा हूँ कि अगर हम लोग रिफंड के बारे में अगर सोचे थोड़ा, तो जो भी हम लोग सारे रिफंड किए हैं सारा पैसा तो फ्री फायर के अंदर में ही दिए, तो क्या उसे हम लोग पूरा का पूरा रिफंड मार सकते हैं? लेकिन दोस्तों वो पुराने तरीके से हम लोग का रिफंड ये नहीं होने वाला है, क्योंकि दोस्तों सबका rule and term and condition बिल्कुल अलग-अलग होता है। तो इसलिए आप लोगों को क्या करना है कि बिल्कुल जो नए तरीके से हम लोग रिफंड मारेंगे उसको आपको समझना है। तो भाइयों अगर आप वीडियो को स्किप करके देखने वाले हो तो वीडियो आपके कोई भी काम के नहीं आएगी, क्योंकि दोस्तों मैं इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस बताया हूँ कि आप कैसे रिफंड को सक्सेस करवा ही सकते हो। तो बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताऊँ, तो वीडियो को स्किप करोगे तो आपको समझ नहीं आएगा, इसलिए कोई फ़ायदा नहीं है आपका टाइम वेस्ट करने से। बट दोस्तों इस प्रोसेस से आप सोच रहे हो कि क्या मेरा आईडी बैन होगा या नहीं, तो बिल्कुल सही सोच रहे हो। तो अगर आप फ्री फायर मैक्स में खेलना चाहते हो तो वहाँ पर शिफ्ट हो सकते हो, बट अभी भी फ्री फायर मैक्स का चांस वहाँ पर भी अभी चल रहा है, उस पर भी जांच पड़ताल हो रहा है, क्या वो भी गेम को ब्लॉक किया जा सकता है। तो अगर आप चाहते हो कि आप फ्री फायर के आईडी का जो भी है टॉपअप आप रिफंड मार लो तो आईडी बैन हो जाएगा, तो रेस्ट्रिक्शन तो जाहिर सी बात है कि लगेगा ही, बट वो आईडी अगर बैन हो चुका है तो आप रख कर भी क्या करोगे अगर आपके थॉट में ऐसा चल रहा है तो। और नहीं तो आप जाकर फ्री फायर मैक्स को डाउनलोड करके उसमें शिफ्ट होकर अपने आईडी से खेल सकते हो गेम को नॉर्मली। इस पर आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा, बिल्कुल फ्री फायर के जैसा फ्री फायर मैक्स बना हुआ है। तो बहुत दोस्तों हैं जो फ्री फायर मैक्स में नहीं जाना चाहेंगे, बहुत दोस्तों हैं जो चाहेंगे कि मेरा आईडी बैन हो चुका है तो अपने सारे टॉपअप को रिफंड ले ले। तो चलिए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं इस नए वीडियो में, और आज हम लोग सीखेंगे कि कैसे ऑल टॉपअप को हम लोग रिफंड मार सकते हैं जो फ्री फायर के अंदर में हम लोग पहले से रिडीम कोड निकाल कर पे कर दिए हैं। तो नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे अगर वो पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो, और दोस्तों पुराने दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ज़रूर लाइक कर दे ताकि ऐसी बेहतरीन वीडियो आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक आपको लिंक देखने को मिलेगा, उस पर क्या करना है कि प्रोसेस लिंक करके लिखा हुआ है, तो उस पर क्या करना है कि आपको क्लिक करना है, क्योंकि दोस्तों इस प्रोसेस तक आपको पहुंचने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इधर उधर बहुत सारे ऑप्शन आते हैं। तो सिंपली क्या करना है कि मेरे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसी से क्लिक करके आप यहाँ पर आ जाओ सेपरेट तरीके से। अब गाइज यहाँ पर आ चुके हैं, यहाँ पर देख सकते हो कि आपको इस तरीके से एड्रेस देखने को मिलेगा, पेमेंट सेंटर पे आप आ चुके हो क्योंकि रिफंड का काम आपको यही कर सकता है। ठीक है दोस्तों, अब सिंपल से क्या करना है कि इस पर आपको देख सकते हो लेफ्ट साइड में जो थ्री डॉट का ऑप्शन है उस पर इस नॉर्मली आपको क्लिक करना है, और आपका जो भी अभी तक के एक्टिविटी, जो भी आप खरीद बिक्री जितना भी अपने बजट के हिसाब से किए हो, तो एक्टिविटी पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है। अब दोस्तों एक्टिविटी पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर जो भी आपका एक्टिविटी था, जो भी आपने ख़रीदा होगा वो यहाँ पर देखने को मिलेगा।
तो दोस्तों मेरा देख सकते हो मात्र दो एक्टिविटी है, तो दो एक्टिविटी, लेकिन ये दूसरा आईडी है, मतलब कि मैं अगर आईडी अपना अभी चेंज कर दूँ तुरंत के तुरंत तो आप एक्टिविटी देखकर पागल हो जाओगे। तो चलो मैं आपको यहाँ पर अपनी एक्टिविटी को दिखा देता हूँ, ठीक है। तो सिंपली क्या करना है कि राइट साइड में जो आपको लोगो देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। लोगो पर जैसे ही क्लिक करते हो नीचे में अपना जो आईडी आपका रियल है उसे सेलेक्ट कर लो, ठीक है, जिस पर आप ज़्यादा टॉपअप किए हो, सारा रिफंड मारना चाहते हो। तो इसलिए क्या करना है कि आपको जो जिसमें ज़्यादा टॉपअप आपने किए हैं आईडी से उसी को ही यहाँ पर क्लिक कर लो। अब सिंपली यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर अब आपको देखने को मिलेगा मेरे एक्टिविटी की कितना अधिक है, मैंने कितना ज़्यादा यहाँ पर टॉपअप को ख़रीदा है। तो दोस्तों अब क्या करना है कि नॉर्मली एक्टिविटी पे तो आपने क्लिक कर लिया, अब सिंपली क्या करना है कि जिसको आपको रिफंड मारना है, जिसको आपको रिफंड करना है, बट हम लोग यहाँ पर कंडीशन क्या है कि हम लोग को सारा का सारा रिफंड करना है। बट एक चीज़ यहाँ पर आप याद रखना कि जिसको आपने पहले रिफंड मार चुके हो जिस भी टॉपअप को, उसको आप रिफंड नहीं दोबारा मारना, ठीक है। बाकी जिसको नहीं मारे हो उस पर तो आप ज़रूर इस उंगली को प्रेस करके काम निकाल सकते हो। तो सिंपली क्या करना है कि देख सकते हो कि मैं यहाँ पर सबसे अधिक वाला जो भी है मैं उसे आपको करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले 250 का जो यहाँ पर देख सकते हो, इसे आप मैंने क्लिक कर लिया, इसे ओपन कर लिया। नॉर्मली आप देख सकते हो कि सिंपली यहाँ पर आप क्या करना है, यहाँ पर सब कुछ टाइम एंड डेट देख सकते हो, 2021 का टॉपअप है, दिसंबर का मैंने ख़रीदा हुआ है। अब इसे रिफ़ंड कैसे मारेंगे, तो सिंपली आप एक चीज़ तो जानते हो कि टॉपअप का एक कंडीशन है कि 48 आवर के अंदर में ही ये रिफ़ंड आपको देता है। बट हम लोग क्या कर रहे हैं कि ऑल टॉपअप को रिफ़ंड मार रहे हैं, जो पुराना टॉपअप है उसको ही रिफ़ंड मार रहे हैं। अब सबसे नीचे आपको स्क्रॉल करके आना है, यहाँ पर देख सकते हो कि कॉन्टैक्ट गूगल एलएलसी जो आपको रिफंड प्रोवाइड करवाता है, इस पर ही आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो देख सकते हो इस तरीके का आपको एक सिस्टम देखने को मिलेगा, खुल जाएगा। और आपको सिंपली क्या करना है कि डिस्क्राइब योर इशू का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है, नॉर्मली इस पर ही क्लिक करना है, ठीक है। नीचे में आओगे तो आपको और कॉन्टेक्ट अस, आपको और किसी और से कॉन्टेक्ट कर सकते हो, आस्क द हेल्प कम्युनिटी, इस पर भी आ सकते हो। बट ये कब रीज़न आता है जब आपको रिफंड नहीं मिलता है तब उसका इस्तेमाल कर सकते हो बेकायदा। अभी हम लोग डिस्क्राइब योर इशू पर ही क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग डायरेक्ट कुछ भी नहीं लिखेंगे, रिफंड लिख देंगे। रिफंड जैसे ही लिखते हैं तो यहाँ पर देख सकते हो request refund on Google Play का ऑप्शन आता है और learn about refund on Google Play, learn about Google on refund क्या है कि इस पर जैसे क्लिक करते हो तो आपको जो भी इसका टर्म एंड कंडीशन है रिफंड का वो आपको देखने को मिलेगा, तो आप यहाँ से वो चीज़ को देख सकते हो। अब अब हम लोग को रिफंड मारना है तो रिक्वेस्ट है रिफंड ऑन गूगल प्ले का जो ऑप्शन है उस पर ही नॉर्मली हम लोग क्या करेंगे कि क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो कि ये एक प्रोसेस चलना स्टार्ट हो चुका है। तो बिल्कुल हम लोग प्रोसेस को कहाँ पर चेंज करेंगे तो आप बिल्कुल यहाँ पर समझ जाइए। सिंपली यहाँ पर कंटिन्यू का ऑप्शन जो दिख रहा है उस पर ही आपको क्लिक करना है।
यहाँ पर देख सकते हो कंफर्म द गूगल अकाउंट को यहाँ पर देख सकते हो कि यस या नो करना है। तो बिल्कुल यहाँ पर आप ध्यान देना क्योंकि आपका रिफंड यहाँ पर सक्सेसफुल नहीं होगा अगर ध्यान नहीं दोगे तो। अब क्या नहीं ध्यान दिया तो ऊपर में देख सकते हो राइट साइड में लोगों की हमने जिसको भी सिलेक्ट किया था वो यहाँ पर ऑटोमेटिक चेंज हो चुका है। यानी कि अगर हम इस पे यस करते हैं तो हम लोग का जो रिडीम कोड था वो किस चीज़ पे आएगा, तो इसी जीमेल अकाउंट पर आएगा क्योंकि यस कर रहे हैं। और इस जीमेल अकाउंट पर फिर नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि इस जीमेल से हमने परचेस किया ही नहीं। तो सिंपली क्या करना है कि जीमेल आईडी को फिर से क्लिक करना है और देख सकते हो कि यहाँ से जो जीमेल आईडी था फिर से यहाँ पर हम लोग चेंज कर देंगे। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो कि अब यहाँ पर कंटिन्यू फिर से हम लोग क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो अब पूछा जा रहा है कि कंफर्म द अकाउंट, तो हाँ कंफर्म, क्योंकि हमने इसी जीमेल अकाउंट से परचेज़ किया था। यहाँ पर आप एक चीज़ को ज़रूर नोटिस कर रहे होगे जो मैंने अभी आपको बताया। तो अब यहाँ पर यस करके आप कंटिन्यू कर सकते हो। अब यस करके जैसे ही कंटिन्यू करोगे तो अब आपका देख सकते हो जो भी आपने परचेज़ किया था वो चीज़ आपको देखने को मिलेगा। तो देख सकते हो सिंपली यहाँ पर मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ और जिसको भी मैंने सेलेक्ट किया था उस टाइम पे उसी को यहाँ पर अगेन सेलेक्ट करना है। अगर दूसरा सेलेक्ट करोगे तो आपको नहीं मिलेगा रिफंड, ठीक है, नहीं मिलेगा बिल्कुल। यहाँ पर देख सकते हो कि हमने 250 का सिलेक्ट किया था, ये सबसे नीचे दिखा रहा है। बाकी जिसने हम लोग सिलेक्ट नहीं किया था थर्टी थर्टी रुपीज़ का देख सकते हो, ninety five rupees, one fifty nine, one fifty nine सब ऊपर में दिखा रहा है, लेकिन हमने जिसको सेलेक्ट किया था वो नीचे। तो यहाँ पर अमाउंट को आप बिल्कुल ध्यान से देखकर यहाँ सेलेक्ट कर लेना, जैसे कि किया। उसके बाद में आप क्या करना है कि कंटिन्यू का ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर मेन प्रोसेस है आपका, यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टॉपअप को आपको लगातार रिफंड मारना है। तो डिफरेंट डिफरेंट टॉपअप को रिफंड मारना है तो आपको रीज़न भी अलग-अलग तरीके से तुरंत तुरंत चुनना होगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो कि फर्स्ट है I purchase this by accident, फिर है I no longer wait this purchase, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो परचेज इज़ डिफेक्टिव और डजेंट वर्क एज एडवाइज़र, और, और देख सकते हो नीचे का ऑप्शन है कि purchase was made by friend और फैमिली, इसको आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। इसको ही आपको सिलेक्ट करना है सारे के सारे टॉपअप में। किसी में आप चाहे तो इसको सिलेक्ट कर सकते हो, ये थर्ड वाले ऑप्शन, और बाकी नीचे वाले, ये फर्स्ट वाले को आपको सिलेक्ट करना ही नहीं है, ठीक है। इसको सिलेक्ट करके आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है, बिल्कुल आपको रिफंड मिलने वाला है। अब दोस्तों आ गए फाइनल स्टेप पे, अब सब कुछ हम लोग कर लिए, वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। रिक्वेस्ट रिफंड पे जैसे ही क्लिक करोगे ये रिक्वेस्ट सक्सेसफुल हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर सिंपली क्या करना है, इसी प्रोसेस से आपको सारे टॉपअप पे क्या करना है कि आपको इस प्रोसेस को अप्लाई कर देना है। उसके बाद में देखेगा 48 आवर के बाद में आपके अकाउंट पर रिडीम कोड या जो भी बैलेंस है वो रिफंड आना स्टार्ट हो जाएगा। अगर मैंने जिस तरीके से प्रोसेस बताया उस तरीके से अगर करते हो तो। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको समझ में आएगा। तो वीडियो समझ में आया तो वीडियो को जरूर लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।